हेलो बच्चों, welcome to e learning. मैं हूं Kamini Verma और आज मैं आपको Maths का Lesson - 11 Numbers पढ़ाऊंगी। तो बच्चों, इस लेसन में हम Numbers के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो we have already studied Numbers before, है ना। हम पहले भी Numbers पढ़ चुके हैं, जैसे Numbers फ्रॉम 1 टू 9 पढ़ा था हमने, फिर 10 टू 20 पढ़ा था, फिर 21 टू 50 भी पढ़ा था, है ना। तो उसी को हम कंटिन्यू करेंगे और हम आगे Numbers पढ़ेंगे। Okay, this lesson is also same as the last one, the Numbers from 21 to 50। तो we will start the lesson. यहाँ पे आपको एक बॉय दिख रहा है जो कि शुगर केन है जिसके पास, है ना। तो यहाँ पे आपको शुगर केन के बंच दिख रहे हैं, वो आपको रीड करना है, ठीक है। नंबर आपको रीड करना है, वो शुगर केन कितने हैं। ओके, तो, आ, कितने बंच दिख रहे हैं आपको यहाँ पे शुगर केन के? तो देयर आर 4 बंच और हर एक बंच के अंदर 10 शुगर केन है। ओके, तो 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 10, तो 10 फोर ज़ा 40। ओके, और जो सिंगल नंबर है, single number of sugar cane है 5, तो 40 प्लस 5 that is 45। Okay, now we will come to the exercise, write the number. यहाँ पे आपको शुगर केन काउंट करने हैं और उनके नंबर लिखने हैं जो ब्लैंक स्पेस आपको दिए उसमें। तो फर्स्ट हम काउंट करते हैं। यहाँ पे आपको टेंस प्लेस पे 3 बंच दिख रहे हैं शुगर केन के, है ना। तो 3 बंच हैं, तो 3 बंडल के अंदर कितने शुगर केन होंगे? 10 प्लस 10 प्लस 10, तो 10 प्लस 10 इज 20, 20 प्लस 10 इज 30। ओके, 30 हो गए बंच में। और जो सिंगल है वो कितने हैं? 1 2 3 4, वो 4 है, तो 30 प्लस 4 टोटल कितने शुगर केन हो गए? 34। ठीक है, तो हम इसको लिखेंगे कैसे? टेंस प्लेस पे आएगा 3 और वंस प्लेस पे 4, and the number will be 34। Now next, यहाँ पे आपको 4 बंच दिख रहे हैं, है ना। तो 4 बंच में टोटल कितने शुगर केन होंगे? 10 प्लस 10 20, 20 प्लस 10 30, 30 प्लस 10 40। ओके, यहाँ टोटल 40 बंच में 40 शुगर केन है और जो सिंगल है दैट इज 6, तो 40 प्लस 6 इज 46। Now next, यहाँ पे केवल 2 बंच दिए, सिंगल शुगर केन नहीं है, है ना। तो 2 बंच में 10 प्लस 10 टोटल 20 शुगर केन। ओके, तो हम टेंस प्लेस पे 2 लिखेंगे और वंस प्लेस पे कोई शुगर केन नहीं है, है ना। तो वंस प्लेस पे हम लिखेंगे 0, 2 0 20। Okay, like this you have to count the sugar cane and write the number here. Okay, यहाँ पे आपको शुगर केन काउंट करने हैं और उनके नंबर लिखने हैं। Now we will come to next exercise.
Draw the bundle of tens and ones of the number. यहाँ पे आपको नंबर दिए हैं और आपको शुगर केन के बंच ड्रॉ करने, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर आपको दिया है फोर थ्री फोर्टी थ्री। तो हम फोर्टी थ्री को कैसे ब्रेक करेंगे? तो जब हम फोर्टी थ्री को ब्रेक करेंगे तो टेंस और वंस प्लेस पे, तो टेंस प्लेस पे हम लिखेंगे फोर और वंस प्लेस पे हम लिखेंगे थ्री, ठीक है। तो जब हम टेंस प्लेस पे फोर लिखते हैं तो उसका मतलब होता है फोर्टी। तो यहाँ पे हमें कितने बंच बनाने पड़ेंगे शुगर केन के? यहाँ पे हम बनाएंगे फोर बंच, ठीक है। तो टेन टेन शुगर केन के कितने बंच बनेंगे? फोर, ओके। और वंस प्लेस पे कितने शुगर केन बनेंगे? तो वंस प्लेस पे है थ्री, तो थ्री शुगर केन ड्रॉ करेंगे, okay. Now next two two twenty two, तो इसको फिर लिखो टेंस और वंस प्लेस पे पहले, तो टेंस प्लेस पे आएगा टू और वंस प्लेस पे भी टू। तो टेंस प्लेस पे टू आया मतलब कितने शुगर केन? ट्वेंटी, है ना। तो यहाँ पे बनेंगे दो bunch ten ten sugar cane के और टू शुगर केन जो वंस प्लेस पे आएंगे, है ना, क्योंकि वंस प्लेस पे टू है तो वंस प्लेस पे टू शुगर केन बनाएंगे, ओके। तो it becomes two two twenty two, okay. Like this you have to draw the picture of sugar cane in your book and complete this exercise, okay. Now we will come to next exercise. Write the number in the given space. यहाँ पे आपको शुगर केन काउंट करना है और उनका नंबर लिखना है स्पेस जो दिया है उसमें, ठीक है। तो फर्स्ट वाला देखो, फर्स्ट पिक्चर में आपको कितने बंच दिए हैं? One two three four five, five bunch दिए हैं। तो आ, उनको ऐड करो, ten plus ten twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus ten forty, forty plus ten fifty, ठीक है। तो बंच में है फिफ्टी शुगर केन और वंस प्लेस पे है वन शुगर केन, तो fifty plus one that is fifty one, okay. Now next one two three four five six, यहाँ पे सिक्स बंच है तो सिक्स टेन जा सिक्सटी और वंस प्लेस पे है आपके पास में फोर शुगर केन, तो sixty plus four is sixty four, okay. अब नेक्स्ट यहाँ पे one two three four five six seven eight, यहाँ पे टोटल एट बंच है और वंस प्लेस पे कोई भी शुगर केन नहीं है, ठीक है। तो एट इंटू टेन करो या फिर ten plus ten plus ten plus ten eight times करो तो ये होगा एटी, ठीक है, eight zero eighty. Now next one two three four five six seven eight nine, यहाँ पे नाइन बंच है टेन टेन शुगर केन के, तो हम टेन को कितनी बार ऐड करेंगे? नाइन टाइम्स ऐड करेंगे, ठीक है। तो नाइन, नाइन टाइम्स जब हम टेन को ऐड करेंगे तो it becomes nine zero ninety और वंस प्लेस पे कितना शुगर केन है? वन, है ना, तो नाइन्टी प्लस वन ये हो जाएंगे नाइन्टी वन, ओके। तो हम लास्ट वाले बॉक्स में लिखेंगे ninety one. Now next Like this you have to write the answers. देखो यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में पांच बंच हैं शुगर कैन के, तो फाइव टेन जा फिफ्टी और वन सिंगल है तो fifty plus one that is fifty one. Then next six bunch है टेन टेन शुगर कैन के, तो सिक्स टेन जा सिक्सटी और सिंगल है four, sixty plus four it become sixty four. Now right hand side पे देखो, यहाँ पे one two three four five six seven, seven bunch है, है ना। तो टेन को जब हम सेवन बार ऐड करेंगे तो वो आएगा सेवेंटी और वंस प्लेस पे कितने शुगर कैन है, यहाँ पे थ्री शुगर कैन है, तो सेवेंटी प्लस थ्री तो कितना हो जाएगा seventy three. Okay, now right hand side पे सेकेंड नंबर का देखो, one two three four five six, यहाँ पे सिक्स बंच हैं शुगर कैन के, है ना। तो हम टेन को सिक्स टाइम्स ऐड करेंगे तो ten plus ten twenty plus ten thirty plus ten forty plus ten fifty plus ten sixty, ठीक है, सिक्सटी। और वंस प्लेस पे कितने शुगर कैन है, वंस प्लेस पे है one two three four five six, six sugar cane है ना। तो सिक्सटी प्लस सिक्स ये हो जाएंगे सिक्सटी सिक्स। ओके, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सिक्स सिक्स सिक्सटी सिक्स। अब नेक्स्ट देखो, ये हमने काउंट किया था, एट बंच है शुगर कैन के, है ना, और वंस प्लेस पे कोई शुगर कैन नहीं है। तो जब हम टेन को एट टाइम्स प्लस करेंगे तो वो आएगा एट जीरो एट्टी। ओके, तो नेक्स्ट आएगा eight zero eighty left hand side में। अब राइट हैंड साइड का काउंट करते हैं, यहाँ पे one two three four five six seven eight nine, यहाँ पे नाइन बंच हैं शुगर कैन के, है ना। तो जब हम टेन को नाइन टाइम्स प्लस करेंगे तो क्या आंसर आएगा, नाइन जीरो नाइनटी। ओके, और जो सिंगल वंस प्लेस पे कितने शुगर कैन है, वंस प्लेस पे भी है नाइन शुगर कैन, तो नाइन्टी प्लस नाइन करेंगे तो नाइन्टी प्लस नाइन आएगा नाइन्टी नाइन। ओके, तो our number will come ninety nine. Okay, now last वाला जो, अ, रो है उसको देखते हैं। Here is one two three four five six seven eight nine, यहाँ पे अगेन नाइन, अ, बंच है, ठीक है। तो नाइन बंच के लिए हो जाएंगे नाइन जीरो नाइन्टी और वन सिंगल है तो ninety plus one it will become ninety one. Next one two three four five six seven, यहाँ पे सेवन बंच है तो सेवन बंच के लिए सेवेंटी और फोर वंस प्लेस पे है तो seventy plus four it will become seventy four. Okay, तो इस तरीके से आपको ये Numbers काउंट करने हैं, ऐड करना है और फिर इनको अपनी बुक के अंदर लिखना है। Okay, hope you have understand this exercise. तो do, uh, write down this numbers like this in your book. Okay.
Now we will come to next exercise. So our next exercise is numbers from 51 to 70. यहाँ पे हम नंबर uh, देखेंगे 51 से 70 तक। Okay, up to 50 we have studied in last lesson. हम लास्ट लेसन में अप टू 50 नंबर ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे numbers from 51 to 70। Okay, तो our first exercise in this is fill in the blank. Okay, यहाँ पे आपको आ, कुछ मैच स्टिक्स दी हैं और मैच स्टिक के बंच दिए हैं, उनको आपको काउंट करना है और जहाँ पे आपको ब्लैंक्स दिए हैं उन ब्लैंक्स को आपको फिल कर उन ब्लैंक्स को आपको फिल करना है। ओके, तो we will start from 51। Our first number is 51। यहाँ पे देखो आपको कितने बंच दिए हैं, 1 2 3 4 5। यहाँ पे आपको 5 बंच दिए हैं मैच स्टिक के, और हर एक बंच के अंदर कितनी मैच स्टिक है, यहाँ पे हर एक बंच में 10 मैच स्टिक है। ठीक है, तो 10 5 जा 50। ओके, और एक वंस प्लेस पे एक सिंगल मैच स्टिक है, तो 50 प्लस 1 हो गया 51। ओके, now next देखो, यहाँ पे आपको फिर से 5 बंच दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वंस प्लेस पे कोई मैच स्टिक नहीं बनी है। ठीक है, लेकिन जो नंबर दिया है वो हमें दिया है 52। तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको वंस प्लेस पे 2 मैच स्टिक ड्रॉ करनी पड़ेगी, तभी ये 50 प्लस 2 52 बनेगा। ओके, तो यहाँ पे आप 2 मैच स्टिक ड्रॉ करेंगे। Now next, यहाँ पे आपको 53 नंबर दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे बंच नहीं बने मैच स्टिक के, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे 5 बंच बनाने पड़ेंगे मैच स्टिक के, तो 50 प्लस 3 होगा 53। Now next, यहाँ पे 5 बंच है मैच स्टिक के और वंस प्लेस पे आपको 4 मैच स्टिक ड्रॉ करनी है, तो ये होगा 50 plus 4, it becomes 54। Now next, यहाँ पे 5 बंच है मैच स्टिक के और 5 सिंगल मैच स्टिक बनी हुई है, तो 50 प्लस 5 ये हो जाएगा 55। ओके, now next, यहाँ पे 55 के बाद में क्या आता है, 56। तो आप 5 बंच बनाएंगे 10 10 मैच स्टिक के, और यहाँ पे 6 match sticks single ones place पे बनी है, तो 50 plus 6 it becomes 56। Now 50 plus 7 यहाँ हो जाएगा 57। Then 50 plus 8 it becomes 58। यहाँ पे आपको 8 मैच स्टिक ड्रॉ करनी है।
Now fifty plus nine तो फिफ्टी नाइन यहाँ पे आप नाइन मैच स्टिक ड्रॉ करेंगे ओके अब लास्ट यहाँ पे फाइव बंच है टेन टेन मैच स्टिक के और एक और बंच है टेन मैच स्टिक का, क्योंकि नाइन के बाद में क्या आता है? नाइन के बाद आता है टेन ओके तो यहाँ पे एक और बंच है टेन मैच स्टिक का तो fifty plus ten it become six zero sixty okay now next right hand side पे यहाँ पे सिक्स बंच है है ना? तो सिक्स बंच मीन्स सिक्सटी और वन प्लस करेंगे तो sixty plus one sixty one then sixty और वंस प्लेस पे है टू तो sixty plus two sixty two then sixty plus three तो it become sixty three now next देखो, यहाँ पे फोर मैच स्टिक है, लेकिन बंच नहीं दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आप कितने बंच बनाएँगे मैच स्टिक के? सिक्स बंच बनाएँगे, है ना? सिक्स बंच आपको ड्रॉ करने हैं टेन टेन मैच स्टिक के। तो यहाँ पे सिक्सटी प्लस फोर और यहाँ आप नंबर लिखेंगे six four sixty four okay now next यहाँ पे सिक्स बंच दिख रहे हैं आपको मैच स्टिक के और सिंगल मैच स्टिक नई बनी हुई है है ना? वंस प्लेस पे आपको फाइव लिखा हुआ है फाइव वंस फाइव वंस यानी कि यहाँ पे आपको फाइव मैच स्टिक ड्रॉ करनी है तो sixty plus five it become sixty five then sixty plus six तो हो जाएगा six six sixty six then sixty plus seven यहाँ पे सेवन वंस लिखा है तो यहाँ पे आप सेवन मैच स्टिक ड्रॉ करेंगे तो it become sixty seven then sixty plus eight यहाँ पे नीचे एट वंस लिखा हुआ है तो एट वंस का मतलब यहाँ पे आपको सिंगल एट मैच स्टिक ड्रॉ करनी है। तो सिक्सटी प्लस एट ये हो जाएगा sixty eight then sixty plus nine तो सिक्सटी प्लस नाइन कितने हो जाएँगे? सिक्सटी नाइन तो यहाँ पे आप नंबर लिखेंगे six nine sixty nine then seventy है ना? तो यहाँ पे सिक्स बंच है टेन टेन मैच स्टिक के तो सिक्स टेन सिक्सटी होता है और नाइन के बाद वाला नंबर होता है टेन ओके तो nine plus one is ten तो यहाँ पे टेन का एक और बंच बनाए, है ना? तो sixty plus ten it become seventy okay तो like this you have to write the numbers from fifty one to seventy आपको फिफ्टी वन से सेवेंटी तक ये पूरा जो एक्सरसाइज है उसको कंप्लीट करना है। जहाँ भी मैच स्टिक के बंच नहीं बने, वहाँ पे आपको बंच ड्रॉ करने जहाँ पे वंस प्लेस पे मैच स्टिक ड्रॉ नहीं की हुई है, वहाँ पे आपको वंस प्लेस पे मैच स्टिक ड्रॉ कर ड्रॉ करनी है ओके और जहाँ पे Numbers नहीं लिखे हैं, वहाँ पे आपको नंबर लिखना है। Like this you have to complete this exercise in your book ठीक है? इस एक्सरसाइज में केवल एक ही आ, काम नहीं करना आपको नंबर लिखने का। आपको मैच स्टिक के बंच भी ड्रॉ करने हैं आपको सिंगल मैच स्टिक भी ड्रॉ करनी है और आपको Numbers भी लिखने हैं ओके तो do this exercise well in your book okay Now we will come to next exercise, numbers from 71 to 90. Okay, हमने फिफ्टी वन से 70 तक Numbers कंप्लीट कर लिए। अब हम 71 से 90 तक Numbers रीड करेंगे। Okay, fill in the blank. यहाँ पे आपको सेवन बंच दिख रहे हैं मैचस्टिक के, है ना? तो 10 plus 10 20, 20 plus 10 30, 30 plus 10 40, 40 plus 10 50, 50 plus 10 60, 60 plus 10 70। ठीक है, तो बंच में कितनी मैचस्टिक है? 70, और वंस प्लेस पे है 1, तो 70 plus 1 71। Then again 7 bunch है तो 70 प्लस 2, तो यहाँ पे आएगा 7 2 72। Then again 70 plus, यहाँ पे कितनी मैचस्टिक बनेगी? यहाँ पे 3 मैचस्टिक ड्रॉ करनी पड़ेगी, है ना? तो 70 plus 3 it become 73। Then 70 plus 4 तो 74 मैचस्टिक। Then 70 plus 5 तो 75 मैचस्टिक। यहाँ पे आप लिखेंगे 7 5 75। Now next, यहाँ पे 7 बंच बने हैं लेकिन वंस प्लेस पे कोई मैचस्टिक ड्रॉ नहीं की हुई है, है ना? तो यहाँ पे आप 6 मैचस्टिक ड्रॉ करेंगे। क्यों? क्योंकि जो नंबर है that is 7 6 76। Okay, तो यहाँ पे आप 6 मैचस्टिक्स ड्रॉ करेंगे। Now next seven, seven bunch है यहाँ पे और 7 मैचस्टिक है, तो 7 प्लस 70 प्लस 7 तो it becomes 77, 7 7 77। Okay, now 70 plus 8, ones place पे 8 मैचस्टिक है, है ना? तो 70 प्लस 8 तो यहाँ पे हो जाएगा 7 8 78। Then 79, यहाँ पे नंबर लिखा है 79, तो 7 बंच बने हुए मैचस्टिक है, आपको वंस प्लेस पे 9 मैचस्टिक ड्रॉ करनी है ना, नीचे लिखा है 9 वंस, तो आप 9 मैचस्टिक ड्रॉ करेंगे, तो 70 plus 9 79। Then last 7 bunch है 10 10 के, और फिर 9 में 1 प्लस करेंगे तो it becomes 10, तो 10 का एक और बंच हो गया, तो यहाँ पे टोटल 8 बंच हो गए, तो 8 bunch means 80। Okay, now we will come to right hand side. यहाँ पे 8 बंच से स्टार्ट हुआ है, है ना? 8 बंच है तो it becomes 80, और 1 सिंगल मैच स्टिक है उसके बाद में, तो 80 प्लस 1 is 81। Then 8 bunch है और नंबर लिखा है 82, तो कितनी मैच स्टिक ड्रॉ करनी पड़ेगी हमें? यहाँ पे हमें 2 मैच स्टिक ड्रॉ करनी पड़ेगी, ठीक है? तो 80 और 2, it becomes 82।
Now next, यहाँ पे eight match stick, eight bunch draw किए हुए हैं और थ्री मैच स्टिक है, तो एटी और थ्री, तो it is eighty three. You have to write eight three eighty three in the blank given. Then eight bunch है और फोर मैच स्टिक है, है ना, वंस प्लेस पे, तो एटी और फोर, तो it becomes eight four eighty four. Then eight bunch दिख रहे हैं और वंस प्लेस पे केवल फाइव वंस लिखा हुआ है, मैच स्टिक ड्रॉ नहीं की हुई है। तो यहाँ पे आप कितनी मैच स्टिक ड्रॉ करेंगे? यहाँ पे आपको ड्रॉ करनी है फाइव मैच स्टिक, तो एटी और five, it becomes eighty five. Then eight bunch है और सिक्स मैच स्टिक है, तो एटी और सिक्स, एटी सिक्स। Then eight match stick के बंच हैं और सेवन मैच स्टिक बनी हुई है, तो एटी और seven, it becomes eighty seven. Then eighty eight number लिखा हुआ है, है ना, तो एट बंच तो बने हुए हैं लेकिन वंस प्लेस पे केवल एट वंस लिखा हुआ है, कोई मैच स्टिक ड्रॉ नहीं की हुई है। तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको एट मैच स्टिक ड्रॉ करनी पड़ेगी वंस प्लेस पे, तो it becomes eight eight eighty eight. Then eight bunch है और नाइन मैच स्टिक वंस प्लेस पे ड्रॉ की हुई है, तो eight and eighty and nine, it becomes eighty nine. Okay, and last one, the last number is ninety. Nine में वन प्लस करेंगे तो इट बिकम्स टेन। तो यहाँ पे टोटल कितने बंच हो गए मैच स्टिक के, तो एट बंच ऑलरेडी थे और एक बंच हो गया टेन मैच स्टिक का एक और, है ना, तो एट प्लस वन नाइन, तो नाइन बंच है, तो नाइन टेन ज़ा नाइन्टी। ओके, तो हमने नंबर सीखे फ्रॉम सेवेंटी वन टू नाइन्टी। ओके, तो यहाँ पे भी आपको जहाँ पे नंबर नहीं लिखे हुए हैं वहाँ पे आपको बंच और वंस प्लेस की मैच स्टिक काउंट करके टोटल नंबर ऑफ मैच स्टिक लिखना है, नंबर लिखना है। जहाँ पे बंच नहीं बने वहाँ पे आपको बंच भी बनाना है मैच स्टिक का। जहाँ पे सिंगल मैच स्टिक नहीं बनी है, वंस प्लेस पे कुछ मैच स्टिक्स ड्रॉ नहीं की हुई है, वो भी आपको ड्रॉ करनी है। ठीक है, like this you have to complete this exercise in your book. Okay, like this you have to do the exercise just as the last exercise you have done. Okay, you, this exercise also you have to complete. Now we will come to next exercise. Okay, uh, here we will learn the number from 91 to 100. ठीक है, सबसे पहले हमने नंबर सीखे इस लेसन में फ्रॉम 51 टू 70, फिर हमने नेक्स्ट किया Numbers फ्रॉम 71 टू 90, और अब हम करेंगे Numbers फ्रॉम 91 टू 100। ठीक है, तो जैसे हमने एक एक बंच स्टडी किया था कि एक बंच के अंदर टेन टेन मैच स्टिक्स है, है ना। तो up to eight bunch we have studied. अब हम जब 91 पे आएंगे तो यहाँ पे कितने बंच हो जाएंगे टेन टेन मैच स्टिक के? यहाँ पे हो जाएंगे नाइन बंचेस। ओके, जो लास्ट नंबर है जैसे आपको दिख रहा है 90 है ना, तो इसके अंदर नाइन बंच हो गए। तो we will continue with nine bunch now. अब हम नाइन बंच से स्टार्ट करेंगे। ओके, देखो यहाँ पे काउंट करो, one two three four five six seven eight nine. यहाँ पे टोटल कितने बंच है मैच स्टिक के? नाइन बंच है। तो nine bunch means ninety, nine tens लिखा हुआ है नीचे, है ना। नाइन टेंस का मतलब होता है नाइन्टी, और वंस प्लेस पे वन है तो नाइन्टी और one, it becomes nine one ninety one. Then next देखो, यहाँ पे नाइन बंच दिख रहे हैं आपको, लेकिन वंस प्लेस पे कोई मैच स्टिक ड्रॉ नहीं की हुई है, केवल नीचे लिखा है टू वंस। तो टू वंस का मतलब कितनी मैच स्टिक होगी? टू मैच स्टिक होगी, है ना। तो यहाँ पे आप ड्रॉ करेंगे टू मैच स्टिक, तो नाइन्टी और टू तो हो जाएगा नाइन्टी टू जो नंबर लिखा हुआ है। नेक्स्ट नाइन्टी और थ्री है ना, नाइन बंच है और थ्री सिंगल है तो नाइन्टी थ्री। Then nine bunch है और नंबर लिखा है नाइन्टी फोर, तो नाइन्टी फोर करने के लिए कितनी मैच स्टिक ड्रॉ करनी पड़ेगी हमको? यहाँ पे, यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे फोर मैच स्टिक। ओके, तो नाइन्टी और फोर तो हो जाएगा ninety four. Then nine bunch already बने हुए हैं और फाइव मैच स्टिक बनी है, तो नाइन्टी और five, ninety five. Then ninety six number लिखा है नाइन्टी सिक्स, नाइन बंच बने लेकिन वंस प्लेस पे कोई मैच स्टिक ड्रॉ नहीं की है, तो हम यहाँ पे कितनी मैच स्टिक ड्रॉ करेंगे? यहाँ पे हम करेंगे सिक्स मैच स्टिक ड्रॉ। क्यों? क्योंकि नीचे लिखा है सिक्स वंस, तो कितने वंस बनाने पड़ेंगे? सिक्स, है ना। Now next यहाँ पे नाइन बंच है और सेवन मैच स्टिक बनी हुई सिंगल, तो नाइन्टी और सेवन, तो it becomes ninety seven. Then nine bunch है तो नाइन्टी और एट सिंगल है तो नाइन्टी और eight, ninety eight. Then nine bunch है तो नाइन्टी और नाइन सिंगल है तो ninety and nine, it becomes ninety nine. और लास्ट में यहाँ पे नाइन टेंस है और लास्ट वाला जो बंच है उसमें भी टेन हो जाएगी, नाइन के बाद में वन प्लस करेंगे तो टेन आता है ना, तो लास्ट बंच भी हो जाएगा टेन मैच स्टिक का। तो nine bunch plus one bunch it becomes ten bunch, तो the number will will become one zero zero hundred. Okay, तो लास्ट नंबर होगा वन हंड्रेड। ओके, तो like this we have learn the numbers from 51 to 100. Okay, ये तीन एक्सरसाइज में हमने नंबर सीखे फ्रॉम 51 टू 100. ओके, तो आपको ये तीनों एक्सरसाइज अपनी बुक में कंप्लीट करनी है। You have to, uh, learn to you have learn to read the numbers in this exercise. Okay, now we will come to the last exercise of this lesson. Write the missing numbers. Okay, uh, इस तरीके से आपको कंप्लीट करना है आपकी बुक के अंदर। ओके, क्वेश्चन, सॉरी, सॉल्व करना है ये। Now we will come to next exercise, write the missing number. यहाँ पे आपको कुछ Numbers दिए हुए हैं और uh, कुछ नंबर मिसिंग है इस चार्ट में, तो जो मिसिंग नंबर है that you have to write. तो starting from 51, the numbers are from 51 to 100. Okay, तो आपको Numbers रीड करते जाना है और फिल करते जाना है। 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. It is already written. Then 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 and 70. Then 71, 72, 73, 74. Like this you have to complete up to 100. Okay, I hope you can do this exercise by yourself. Now uh, here is a fun game also. Let us play the game of snakes and ladders. यहाँ पे आपको स्नेक्स एंड लैडर्स के लिए एक चार्ट दिया है, ठीक है। आप अपने लिए आ, कुछ डाइस और कुछ गोटी लेकर के और इस पे गेम खेल सकते हैं। Okay, so your lesson is completed now. Thank you very much.